आप छात्र वर्सों तक कड़ी मेहनत करते हैं नीट परिच्छा के लिए आप अपना बेश्ट भी देते हैं लेकिन फिर भी अगर सरकारी कॉलेज पाने से चूग गए तो मजबूरी में प्राइवेट कॉलेज के बारे में सोचना पड़ता है यूँ तो कहने के लिए प्रती सरकारी कॉलेज से चूग गए हैं और आपके राज में सेमी गवर्मेंट कॉलेज नहीं हैं तो प्राइवेट कॉलेज के लिए आपका मीनिमम बजट चालिस से पचास लाख रुपए से शुरू होगा दुर्भाग इसे बीच का कोई भी ऑप्सन नहीं है कि अगर आप दस इस नम्मर से सरकारी कॉलेज से चूग जाएं तो किसी प्राइवेट कॉलेज में 10 लाख 20 लाख या 30 लाख रुपए देकर पढ़ाई कर सकें आपको कम से कम आधि करोड रुपए खर्च करने पड़ेंगे तब किसी प्राइवेट मेट कॉलेज में आप एड्मिसन ले प्राइवेट कॉलेज में अपलाई कर सकते हैं और इंदस राजियों में जो कॉलेज की फीस है वह आस्तन कम है क्या है उनका एड्मिसन प्रोसीजर कितनी सीटे हैं और कट आफ क्या रहती है सारी जानकारी बताऊंगा आज की इस वीडियो में नमस्कार आगे बढ़ने से पहले एक और जानकारी देदू की कैटेगरी रिजर्वेशन का लाब आपको दूसरे राजियों में नहीं मिलता एक दो स्टेट ऐसे हैं जो की एक्सेप्सन है सबसे पहले सुरुवात करेंगे पंजाब राजे से पंजाब एक ग्रोजड श्टेट है यानि की दूसरे कालेज के लिए अपलाई नहीं कर सकते लेकिन यहां एक कॉलेज है CMC लुधियाना जो की CMC वेलोर का सेकेंड कैंपस है यह एक पुराना और प्रतिष्ठित संस्थान है यहां पाँच सीटें ऑल इंडिये कोटे की हैं जिन पर दूसरे राज के कैंडिडेट भी अपलाई क कर सकते हैं CMC लुधियाना एक क्रिष्ठिन मायनर्टी का कॉलेज है जहां क्रिष्ठिन समुधाय के छात्रों को विभिनिस रेणियों में आरक्षन का लाब भी मिलता है ओपन सीट जो पांच है इन पर जो फीस है यहां 6,60,000 रुपय प्रतिवर्स है जो आपको 45 वर्सों तक देनी है यहां एडमिसन लेना चाहते हैं तो आपको पंजाब की स्टेट काउंसिलिंग में भाग लेना होगा जिसे बाबा फरीद यूनिवर्सिटी कंड़क्ट कराती है और जो वेबसाइट है वो है bfuhs.ac.in वर्स 2022 में कट आफ क्या रही थी और इंडिया रैंक रही यहां 19 प्राइवेट मेटकल कॉलेज में 15 प्रिशत यानि की लगवक 372 सीटे और इंडिये कोटे के अंतरगत उपलब्ध हैं और फीस की अगर बात करें तो यह 7 लाख रुपे प्रतिवर्स हैं फीस यहां पे आपको 5 वर्सों तक देनी होती है हाला कि फीस का मैटर हाई को रहा है लेकिन फिलाल 2022 तक जो फीस लगी थी वो औसतन 7 लाख रुपे प्रतिवर्स की थी यहां अगर अन्य खर्चों को मिला दें में सोस्टल यह सब जोड़ दें तो जो टोटल बजट आता है वह लगवक 40 से 45 लाख रुपे का आता है एक MBBS सीट के लिए कट आफ की बात टेलिग्राम चैनल का लिंक है मैं बहुत जल्द वहाँ पे केरला के कॉलेजिस की कट आफ पोस्ट करने वाला हूँ और भी जरूरी जानकारियां समय समय पर वहाँ आपको मिलती रहती है केरल के लिए एड्मिशन प्रोसीजर क्या है इनकी काउंसिलिंग की वेबसाइट है केरला.ub.in 2030 के लिए जो रजिस्ट्रेशन है वो ओलेडी खतम हो चुके हैं 10 अपरेल लाश जीट थी अपलाई करने की लेकिन अगर आपने अपलाई नहीं किया है तो बिल्कुल भी परसान नहों नीट के रिजल्ट के बाद एक बार फिर से रजिस्ट्रेशन ओपन होगा जिसे आप चाहें तो भर सकते हैं अगले राज की तरफ चलते हैं अगला राज है 36 गड़ी हाँ पर तीन प्राइवेट मेटकल कॉलेज हैं जिन में कुल मिलाके 96 ओपन सीट्स हैं यानि कि 96 ऐसी सीट्ट हैं जिस पर दूसरे राज के चात्र भी अपलाई कर सकते हैं इन में से तीनोहीं कॉलेज में गर्ल्स के लिए 96 और अरक्षित है यानि कि कुल 27 सीटें गर्ल्स कोटे के अंतर्ज Glas उपलब घंवेसे इन में इसके अलावा 23 सीटें तीनोहीं कॉलेज में यानि कि कुल 69 सीटें उपन कैटिगरी की हैं जिन पर मेरिट के हिसाब से वाइस और गर् प्रती वर्स की फीज 7,99,187 रुपए तै हुई है, वहीं रायपूर इंस्टिटूट ओफ मेटकल साइंसेस रायपूर की फीज 7,45,187 रुपए तै की गई है, तीसरा कॉलेज स्री बालाजी इंस्टिटूट ओफ मेटकल साइंसेस रायपूर इनकी फीज 7,50,187 रुपए त की गई है तीनों ही कॉलेज में कई तरह के अधर चार्जेस भी हुआ करते थे जिनको संतुलित करने का प्रयास किया गया है तीनों ही कॉलेज की फीज साधे चार वर्स तक देनी है और अगर इसमें होस्टल ट्रांस्पोर्टेशन चार्जेस को अगर हम एड कर दें तो प्रत हॉस्टल और ट्रांस्पोर्टेशन के खर्च को भी जोड़ दें तो तीनों कॉलेज का जो आउसत तोटल बजट निकल के सामने आता है वो पचास से पचपन लाक रुपए तक का होता है कट ओफ क्या रहती है यहाँ पे आम तोर पर यह 500 की ऊपर रहती थी लेकिन 2022 में रिजल्ट के बाद सुरू होती है रजिस्टेशन करना होता है आपको एक लाक रुपए की सिक्योरिटी डिपोजिट देनी होती है और सामाने तोर पे जो कट आफ है वो अंतिम राउन यानि की मौपप राउन या फिर इस्टे मौपप राउन में सबसे कम देखने को मिलती है चौथे ओप्सन पे चलते हैं नौर्थ इस्ट का एक स्टेट है त्रिपुरा यहां एक प्राइवेट मेटकल कॉलेज है त्रिपुरा इंस्टिटीट ऑफ मेटकल साइंसे यहां पे 20 सीट हैं जिन पे दूसे राज के छात्र भी अफलाई कर सकते हैं और जो सबसे खास ब यहां पे तीन सीटे हैं और एक सीट यहां पे एस्टी कोटे के लिए है फीज की अगर बात करें तो 2022 में ही इनकी फीज बढ़ गई थी अब नई फीज 14,80,000 रुपे है औस रूप से प्रतिवर्स की जिसमें होस्टल मेस और अधर एक्सफेंस भी इंक्लूड़ेड है बाद कट ओफ में काफी गिरावट देखने को मिली है पहले यह कट ओफ 450-500 से उपर हुआ करती थी लेकिन 2022 में चुकि बजट बढ़ा था यहां पे कट ओफ घटकी 326 से ली गई थी ध्यान रखिएगा प्राइवेट कॉलिजिस में बजट बहुत इंपॉर्टेंट साइट क्या है dme.trr.gov.in एक लाक रुपए की सिक्योर्टी डिपोजिट यहां भी देनी होती है पांचवें आप्सन के रूप में हम बात करेंगे एक ऐसे स्टेट के बारे में जो की मेडिकल एजुकेशन में नमबर वन है जी हां बात कर रहा हूं करनाटक के बारे में जह कम फीस पर उपलब्ध है मेरिट सीट की बात करें तो 29 मेडिकल कॉलेज में लगभग 700 सीटे हैं जो की ओपेन कैटेगरी पे हैं इन पे 70 फीस 10 से 11 लाक रुपे प्रतिवर्सकी होती है हॉस्टल लिवम अनिक खर्चों को जोड़ दें तो टोटल बजट 50 से 55 लाक रुपे क आसपास रहता है करनाटक में एडमिसन की प्रक्रिया क्या है इस पर एक सेपरेट वीडियो मैं बहुत जल्द आपको अपने इस चैनल पर दे दूँगा जहां आप डीटेल्स में कॉलेजिस के बारे में जान पाएंगे फिरहाल आपको जानकारी के लिए बता दू कि इसकी चर्चा हो रही है क्योंकि प्राइवेट कॉलेज होने के बावजूद यहां किसी भी तरीके की कोई फीस नहीं लगनी है श्री मध्यसुदन साइंस्टिट्यूट ओफ मेडिकल साइंसे और रिसर्च जो की करनाटक के बल्लापूरम में इस्थित है यहां पहले 100 सीट की पर 20 देनी होगी लेकिन बदले में केंडिडेट को 5 वरसों तक इनके संचालन करने वाले ट्रस्ट के अधीन अपनी सेवाएं देनी पड़ेंगी चूंकि यहां पढ़ाई का खर्च सुनने हैं होस्टल का भी खर्च नहीं है ऐसे में इसकी जो कट-off है वो ओल इंडिये कोटे क सरकारी कॉलेज के कट-off से भी उपर रहने की संभावना है कुछ जरूरी टीप से करनाटक के बारे में वह भी जान लीजिए सबसे कम कट-off यहां पे आपको मॉपप राउंड में देखने को मिलता है जो कि ऑफलाइन कंड़क्ट कराया जाता है दूसरी इंपॉर्टेंट बात या है कि काउंसिलिंग के लिए जो रेजिस्टेशन है वह नीट के रिजार्ट के बाद सुरू होता है और अगर आपको मेरिट की सीट पानी है तो आपके पास रेजिस्टेशन का सिर्फ एक मौका है राउंड बन से पहले राउंड टू में फ्रेस रेजिस्टेशन न तो round 1 के पहले ही registration करा लेना है एक और important बात बता दो कि St. John Medical College जो की Bangalore में है कि ये के अंतरगत आने वाला एक वेहतरीन संस्थान है जिसकी 10 सीटें open category में आती हैं इनकी fees भी बाकी colleges से कम है लगबक 6.500.000 रुपे प्रतिवर्स लेकिन इसकी cut-off बहुत जादा होती है 600 के भी यानि कि इसमें आपको admission लेना हो तो all इंडिये कोटे में मिल रही सरकारी सीट आपको छोड़नी पड़ेगी तभी आप यहाँ admission पा सकेंगे और इस college में नहीं NRI कोटा है नहीं other कोटा है इसका क्या मतलब है कि अगर आपको St. John Medical College में admission लेना है तो आपके पास merit होनी जरूर क्यों बता रहा हूं यह बार-बार क्योंकि कई बार call या SMS की माध्यम से आप तक ऐसा दावा पहुंच सकता है जो आपके कम नीटी स्कोर पर भी इस college में आपको admission देने की गारंटी ले ले ध्यान रखेगा यह बिलकुल भी possible नहीं है वर्स 2022 की अगर हम बात करें तो इसकी colleges की merit वाली cut-off क्या रहती है वर्स 2022 में अब तक की सबसे कम cut-off देखने को मिली थी round 2 तक की जो lowest cut-off थी वो 476 mark थी लेकिन cut-off का यह trend जो होता है यह कभी भी repeat नहीं होता हर साल एक different situation होती है जिसके हिसाब से cut-off में बदलाओ देखने को मिलते हैं यह समझने के लिए आपको पुराने cut-off भी बता देता हूँ इसी करनाटक में वर्स 2021 की बात करें तो round 2 की cut-off है वह रही थी 533 और एक साल पीछे चले जाए 2020 की बात करें तो यही cut-off 583 देखने को मिले थी अगला जो option है वो किसी राजिसे नहीं है बलकि बात कर रहा हूँ Central Universities के बारे में जी हाँ Deemed Colleges के बारे में 2023 में कम से कम 50 Deemed Colleges ऐसे होंगे जो की MCC पे participate करेंगे हाला कि इन में से ज़्यादा तर काफी महंगे हैं 15, 20, 25 लाख रुपे प्रतिवर्स तक की fees है यहाँ पे लेकिन यह college ऐसा भी है जो सिर्फ women's के लिए है female candidates के लिए है Symbiosis Medical College for women's पूने यहाँ पे management कोटे के अंतरगत 122 सीटे हैं जिन पर प्रतिवर्स की fees 10 लाख रुपे है लेकिन यहाँ पे 10% की yearly increment भी है ऐसे में अगर हम hostel में इसके साथ full budget की बात करें तो यह लगभग 62 से 63 लाख रुपे के आसपास होता है cut off क्या रही थी यहाँ 2022 में तो round 1 में 538 वर close हुआ था round 2 में 544 पर और round 3 में cut off और ज्यादा higher side में चली गई थी 605 पर यहाँ close हुआ था इसकी counselling central counselling के द्वारा ही conduct होती है और central counselling की website है mcc.nic.in need के result के आने के बाद जभी भी notification आएगी तो all indy quote के साथ साथ ही आपको deemed का registration करना होता है और यहाँ पे deemed colleges के लिए 2 लाख रुपे की security deposit भी लगती है साथवे option में बात करेंगे पस्षिम बंगाल राजी की यहाँ पे कई private college है लेकिन सिर्फ एक college ऐसा है जिसकी fees और थन कम है यह college है KPC Medical College जो की कोलकाता में situated है 2022 में इसकी fees लगभग 55 लाख रुपे रही थी एक बात और यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि यहाँ admission के समय ही कुल fees का 50% एक मुष्ट देना होता है और अगले साल 25% और तीसरे साल में बाकी बच्चे हुए 25% की fees जमा करनी होती है hostel 75 से 80,000 रुपे प्रतिवर्स का है ऐसे में कुल बजट की बात करें तो 60,000 रुपे का टोटल बजट यहाँ पे देखने को मिलता है 75 सीटें ऐसी हैं जो की open category के अंतर गताती हैं और बात करें 2022 की cutoff के बारे में तो cutoff 511 रही थी admission कैसे होता है West Bengal की state counseling के दुरू होता है और state counseling की website क्या है www.wbmcc.nic.inneed की result के बाद यहाँ पे आपको registration कराना होगा कोई भी security deposit यहाँ पे नहीं देनी है आठवे option के लिए हम चलते हैं ज्यारखंड ज्यारखंड के पलामू में इस ठीथ है लक्षमी चंदरवनसी medical college जो की 2021 में खुला था यहाँ पे 75 सीटें open category की है जिन पर प्रतिवर्स की fees 10,25,000 रुपे की है लेकिन यहाँ भी hostel, मेश और अन्य खर्चों को जोड दें तो प्रतिवर्स की 10,25,000 रुपे होती है ऐसे में कुल बजट की हम बात करें तो यह भी लगभग 60,000 रुपे का होता है कट अफ की बात करें तो 250 नंबर के आसपास इसकी कट अफ देखने को मिलती है काउंसिलिंग इसकी जारखन के स्टेट काउंसिलिंग के माध्यम से होती है जिसकी वेबसाइट है www.jceceb.jharkhand.gov.in अगले आप्सन के लिए हम चलते हैं बिहार बिहार में भी कुछ कॉलेजिस ऐसे हैं जिनका टोटल बजट 64 से 70 लाख रुपे तक है कौन से हैं ये कॉलेजिस नारायना मेडिकल कॉलेज सासा राम जिसकी कट ओफ 350 के ऊपर देखने को मिलती है माता गुजिर देवी मेडिकल कॉलेज किसंगन जिसकी कट ओफ 500 के आसपास देखने को मिलती है और कटिहार medical college कटिहार जिसकी cut off 480 के आसपास देखने को मिलती है दो नए colleges भी है एक Lord Buddha college और एक Lord Buddha का ही second campus है इसका नाम भी नारायना है जो की सहरसा में है इन दोनों ही college की जो fees है total budget है यह लगबक 70 लाग का है cut off यहाँ पे 200 या कई बार 200 के नीचे भी देखने को मिलती है यहाँ पे admission लेने के लिए आपको बिहार की state counseling में भाग लेना होगा जिसकी website है www.bceceboard.bihar.gov.in अगला और अंतिम option है उत्तर प्रदेश fees तो बहुत ज़्यादा कम नहीं है यहाँ पे लेकिन उत्तर प्रदेश की चर्चा कई कारण से होती है नॉर्ट में कैसा राज है जहाँ पे 30 से ज़्यादा colleges हैं सबसे ज़्यादा open seats हैं यहाँ और कई बार cut off जो है वो भी बहुत कम चली जाती है सारे colleges अच्छे नहीं हैं लेकिन जो आसत बजट है वो 75 से 70 लाख रुपए से सुरू होता है हाना कि कई colleges से hidden fees की सिकायत है अगर उन colleges को छोड़ दें सिर्फ top colleges की बात करें तो उनके लिए जो expected cut off होती है वो 350 के ऊपर होती है उत्तर प्रदेश के बारे में और ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो अगर उत्तर प्रदेश की counselling करना चाहते हैं तो इसके लिए जो counselling के website है उत्तर प्रदेश इस्टेट counselling की वो है www.upneed.gov.in तो यहाँ पे सारी जानकारी खत्म होती है तो कहने के लिए यह कम फीस वाले colleges हैं लेकिन मैं बात कर रहा हूँ 40 से लेके 60 लाक रुपए तक की और यह dark side है हमारे medical education system का की चीज़ें इसकदर unbalance हो गई है या तो सरकारी college आपको मिल जाये तब आप लगभग 5 लाक 6 लाक या इससे भी कम पे पढ़ाई कर लें या अगर आप उसे चूक गए तो आपका जो minimum budget सुरू होता है अगर हम केरल को भी consider कर लें तो वो 40 लाक रु दूसरे राज की semi government की seat के लिए आप eligible नहीं होंगे need counseling से जोड़ी important updates जानना चाहते हैं तो इस channel को भी subscribe कर लें और वीडियो के description में telegram channel का link है उसे भी जरूर join कर लें क्यूंकि वहाँ पे quick updates आपको मिलते रहेंगे अलग-अलग राजियों में colleges की fees details आपको मिलती रहेगी cut off आपको मिलती रहेगी all India quote के लिए complete choice filling आपको मिलेगी और अगर आप भी सरकारी college से चूक रहे हैं और आप any how private colleges में seat लेना चाहते हैं तो ऐसे में आपके लिए ज़रूरी होगी एक अच्छी planning जो कि multiple state की counseling को balance कर सक आते हैं तो मैं suggest करूंगा किसी counseling expert की मदद जरूर ले क्योंकि उनका experience कहीं ने कहीं काम आता है और वो आपको आपके deserving college तक पहुचा सकते हैं